नमस्कार दोस्तों, the exam hacker channel में आपका स्वागत है। दोस्तों यहाँ पे हम लोग क्लास सिक्स NCERT की क्वेश्चन को डिस्कस कर रहे हैं और आज हम लोग देखेंगे what is the globe, globe है क्या। तो दोस्तों अर्थ की मिनिएचर फॉर्म या ट्रू मॉडल की रेप्लिका जो एक इमेज होती है, इमेज नहीं बोल सकते, एक ऑब्जेक्ट होती है जो अर्थ जैसा ही दिखता है, उसको बोलते हैं globe. तो globe क्या है? एक ट्रू मॉडल या मिनिएचर फॉर्म ऑफ अर्थ है। इसमें क्या होती है, globe वैसे ही रोटेट करेगी जैसा अर्थ रोटेट करती है, जैसे वेस्ट टू ईस्ट। globe वैसे ही होती है जैसे अर्थ टिल्टेड एक्सिस में रोटेट करती है एक इमेजिनरी लाइन में। तो globe में क्या सिर्फ होता है कि एक इमेजिनरी लाइन ना होके एक निडल होती है globe में, और निडल की जो इंक्लाइनेशन होती है वो जैसे 66.5 के अराउंड होती है, तो उतना ही इंक्लाइनेशन आपको globe में भी देखने को मिलेगा। यानी कि एक टिल्टेड एक्सिस में जैसा अर्थ रोटेट करती है वैसा globe टिल्टेड एक्सिस में रोटेट करती है 66.5 degree against the orbital plane, और सेम वे में रोटेट करती है जैसा अर्थ रोटेट करता है। तो globe क्या है, globe क्या है, globe एक मिनिएचर फॉर्म ऑफ अर्थ है, जैसा अर्थ है वैसा ही globe है, लेकिन एक छोटा फॉर्म में है। और globe सेम वे में रोटेट करती है जैसा अर्थ रोटेट करती है। इसके अलावा आप देखोगे globe में कंटिनेंट, कंट्रीज, ओशियन या अदर जो ऑब्जेक्ट होते हैं उसको जो दर्शाते हैं वो ट्रूली करेक्ट साइज में होते हैं। करेक्ट साइज का मतलब है कि यदि पैसिफिक ओशियन बड़ी है तो अर्थ में, तो globe में भी पैसिफिक ओशियन सबसे बड़ी दिखेगी, उसके बाद अटलांटिक ओशियन दिखेगी। तो करेक्ट साइज में यहाँ पे मेंशन किया जाता है स्केलिंग डाउन का, यानी कि जो बड़े ऑब्जेक्ट है उसको छोटा करके दिखाया जाएगा, लेकिन दूसरे के कंपेयर में उसको सेम साइज रखा जाएगा। तो स्केलिंग डाउन करके कंटिनेंट, कंट्रीज, ओशियन, अदर को globe में रिप्रेजेंट किया जाता है। और globe इतना छोटा हो सकता है कि पॉकेट में भी फिट होने लगे, और एक बड़ा भी हो सकता है जो टेबल पे आ सके। ठीक है, तो globe का एक बार फिर से ओवरव्यू देख लेते हैं। globe देखने में ऐसा दिखेगा जो एक स्टैंड पे रहेगा, ये है अर्थ। तो globe क्या होती है, एक मिनिएचर फॉर्म ऑफ अर्थ है, और globe सेम वे में रोटेट करती है जैसा अर्थ रोटेट करता है, एक टिल्टेड एक्सिस में रोटेट करता है 66.5 डिग्री पे और वेस्ट टू ईस्ट रोटेट करता है, और एक नीडल की सहायता से रोटेट करता है, लेकिन अर्थ में कोई नीडल नहीं होती, एक इमेजिनरी लाइन होती है। और इसमें जो कंटिनेंट जो या कंट्रीज जो शो होते हैं वो एक करेक्ट साइज में शो होते हैं। यानी कि मान लो यहाँ पे पैसिफिक ओशियन यदि बड़ी है तो globe में भी पैसिफिक ओशियन बड़ी दिखेगी as compare to Atlantic Ocean. तो इसको बोलते हैं globe. ठीक है, तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। Thank you for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.